नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं Focus Study With Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो JSSC CGL के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट। सबसे पहले ये जो आपका एग्जामिनेशन है JSSC CGL के, अब ये पेपर आपका जो है कैंसिल होने वाला, ठीक है ना, हंड्रेड परसेंट अब ये पेपर आपका कैंसिल होगा। इसके पीछे का मैं आपको रीजन भी बताता हूं। सबसे पहले जो अपडेट है मैं आपको बतला दूं। देखिए, आज सुबह के 10 बजे से ट्विटर कैंपेन रखा गया है, महाअभियान है ये एक, और इसमें हर एक स्टूडेंट को पार्टिसिपेट करना है। देखिए, अगर बात किया जाए ट्विटर का कह, कह सकते हैं या आप एक्स एप्लीकेशन जो इनका नाम रखा गया है, जो भी आप कहें, देखिए आप में से जितने भी स्टूडेंट एग्जामिनेशन में अपियर हुए तीन लाख, अगर हर एक स्टूडेंट पाँच पाँच करके भी ट्वीट करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह लाख। अब समझ रहे हैं कि ये ट्रेंडिंग में जाने से कोई नहीं रोक सकता है। दूसरी बात, ये हैशटैग सबसे एक इंपॉर्टेंट अपडेट है कि आपको ये पता होना चाहिए कि हैशटैग क्या लिखना है। देखिए, सबसे पहले आप हैश लिखना है, then cancel, cancel में हर एक लेटर आपको स्मॉल लेटर, then आपको अंडर स्कोर, उसके बाद जेएसएससी अंडर स्कोर सीजीएल, हर एक लेटर आपको स्मॉल लेटर में लिखना है। मैं आपको एक बार लिख के बता रहा हूं, जैसे आप ध्यान देंगे, cancel underscore JSSC underscore CGL, ठीक है ना। तो हर एक लेटर आपका स्मॉल लेटर होना है भाई, ध्यान देना है। कोई भी एक लेटर अगर आप कैपिटल कर देंगे तो फिर ये देखिए दिक्कतें होंगी ट्रेंडिंग में आने में, और इसका ट्रेंडिंग आना काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। तो जितने भी अपियरिंग स्टूडेंट है एटलीस्ट वही लोग सभी को अब अगर पाँच पाँच करके भी ट्वीट कर दिए ना, तो ट्रेंडिंग में जाने से कोई नहीं रोकेगा। ये तो भाई अपडेट है आपके JSSC CGL के एग्जामिनेशन को लेकर के। अब बात कर लें कि ये पेपर जो कैंसिल होना है हंड्रेड परसेंट, इसके पीछे का सबसे बेस्ट मैं आपको लॉजिक बतला रहा हूं कि जेएसएससी को जेएसएससी को क्यों ये पेपर कैंसिल करना पड़ेगा, कितना भी वो अगर जितना भी साक्ष्य दिया गया है। और दूसरी बात कि ये जो अब कैंपेन स्टार्ट किया गया, ये जो उलगुलान स्टार्ट हुआ है झारखंड में, इसमें जो लीड है आप आपके छात्र नेता आपके कर रहे हैं, तो उनके तरफ से जो भी इस प्रकार के उलगुलान होंगे तो याद रखिए भाई, एक इतिहास रचती है वो सारी चीज़ें। और आपने देखा भी था इक्कीस बाईस का जो पिछले बार का पेपर जो भी हुआ था, कैंसिलेशन उन्होंने जिस प्रकार से करवाया था, तो इस बार का भी मुझे नहीं लगता कि शायद उस उलगुलान तक जेएसएससी वेट करेगी, उससे पहले ही आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा कि ये पेपर आपका कैंसिल कर दिया गया है अपरिहार्य कारणों से। देखिए, बेस्ट जो रीज़न है जेएसएससी को ये पेपर क्यों कैंसिल करना चाहिए और क्यों करेगी, मेन है आपका क्वेश्चन रिपीटेशन। ये बहुत बड़ी आपके पास और हमारे पास जो है एविडेंस है कि क्वेश्चन का जो रिपीटेशन है ये जेएसएससी को भी पता है कि उनके पास सबसे अगर बोला जाए ना कि एक लूप जो होल बन गया है, ये आपका क्वेश्चन रिपीटेशन का ही है।
और जो जेएसएससी, अब देखिए भले आपका जेएसएससी कहा आपकी कह रही है कि हमने ये जो कानून बनाया था थर्टी परसेंट का जो रिपीटेशन इससे ज़्यादा होगा तो पेपर कैंसिल होगा, अब ये हमने हटा दिया, ये बोलना सही है, मान लेते हैं कि आपने हटा भी दिया, लेकिन जिस प्रकार से क्वेश्चन का रिपीटेशन हुआ है, देखिए क्वेश्चन का रिपीटेशन से कोई दिक्कत नहीं है कि तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन आपका सीजीएल से पूछ लिया गया एसएससी सीजीएल का, लेकिन दस प्लस क्वेश्चन है, सोलह सोलह क्वेश्चन मतलब, और एज इट इज पूछा गया भाई। और मैं तो आपको यही कहूँगा कि भाई अगर जेएसएससी अब ध्यान अगर थोड़ा सा अगर मतलब कि इनको अगर रिपीटेशन नहीं करना था, जैसे कि इन्होंने कहा कि ये सारा कंप्यूटर से होते हैं और उस प्रकार से रैंडमली क्वेश्चन को रिपीटेशन में ले लिया गया है, तो हमारे अगर यूट्यूब प्लेटफॉर्म से अगर वो क्वेश्चन उठाते तो 20 मैथ्स के प्रैक्टिस सेट यानी 20 दूनी चालीस, चार सौ में 20 क्वेश्चन वो चूज कर सकते थे आराम से। ना तो कोई कोई एक स्टूडेंट हाथ उंगली भी उठाते हैं कि भाई रिपीटेशन है कहीं से, ना ही कॉपी पेस्ट का झंझट होता, और फेयर ये एग्जामिनेशन भी करवा पाते। बाकी कोई बात नहीं, आ, ये जो अभियान में सभी स्टूडेंट को पार्टिसिपेट करना है, ध्यान देना है भाई सबको, जो हैशटैग आपको बतलाया गया है। इसके अलावे कहीं पे भी कोई दूसरा हैशटैग आपको लेकर के नहीं चलना है, यही हैशटैग सारे स्टूडेंट फॉलो कर रहे हैं और आपको भी करना है, और जितने स्टूडेंट हो वहां तक भी चीज़ों को शेयर करना है, ठीक है। तो चलिए जो भी अपडेट मुझे मिलेगी मैं आप तक आप पहुंचाते रहूंगा। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।